नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल ShahTech में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि अपने अपने ही मोबाइल फ़ोन को, चाहे वह एंड्रॉयड का हो चाहे दोस्तों वह आईफोन हो, ठीक है। अगर जो हमारे पास जो है कम बजट है, हमारे पास मोबाइल है, चाहे सैम किसी भी कंपनी का हो, एंड्रॉयड का हो या आईफोन हो, कोई दिक्कत नहीं। और अगर जो हमारे पास कम बजट है, WEBCAM लेने के लिए हमको दस बीस हज़ार पंद्रह हज़ार लगाना पड़ता है दोस्तों। तो अगर जो हम चाहते हैं कि अपने मोबाइल को ही एज ए WEBCAM के रूप में हम यूज़ करें, तो दोस्तों साइट पे बहुत सारे सॉफ्टवेयर ऐसे मौजूद हैं कि दोस्तों उससे जो है हमारा काम चल जाता है दोस्तों। तो हमको अगर जो एक फ्री में सॉफ्टवेयर इसका आता है दोस्तों, तो उस सॉफ्टवेयर को अभी बाद में बताऊंगा दोस्तों। उसको इंस्टॉल करके जो है आप अपने मोबाइल फ़ोन को एज ए WEBCAM के रूप में, एज ए WEBCAM के रूप में या आप यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। इसमें एक चीज़ ही करना है कि आपको अपना मोबाइल फ़ोन और Laptop दोस्तों उसको किसी सेम वाईफाई से कनेक्ट होना चाहिए, ये शर्त है दोस्तों। यानी कि एक ही नेटवर्क से कनेक्ट होना चाहिए, सेम वाईफाई, यानी जिस वाईफाई से आपका Laptop कनेक्ट हो उसी वाईफाई से जो है आपका मोबाइल भी कनेक्ट होना चाहिए दोस्तों। तो ये शर्त है इसके लिए दोस्तों। तो दोस्तों अगर जो आप सबने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, और कमेंट में एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों एक सॉफ्टवेयर आता है वेबसाइट पे, आप देख सकते हैं आई वी कैम WEBCAM के रूप में, आई वी कैम WEBCAM या आई वी कैम कह सकते हैं। इसका एक सॉफ्टवेयर आता है, आप सर्च करेंगे आई वी कैम तो दोस्तों आपको जो है मिल जाएगा, ये वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो आपको दो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है दोस्तों। जिस मोबाइल को WEBCAM के रूप में आपको करना है उसमें भी आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा और उस, उसको एप्पल स्टोर पर भी मिल जाएगा दोस्तों। आई वी कैम आप सर्च करेंगे तो दोस्तों आ जाएगा वो सबसे ऊपर। उसके बाद दोस्तों जो है आपको Laptop पर भी आपका एक सॉफ्टवेयर आता है उस आई वी कैम का ही जो है, आपको अगर जो आईओएस के हैं या विंडोज़ के हैं तो उसी अनुसार आप डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों इसको आप परचेज भी कर सकते हैं, लेकिन परचेज करने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये एक तरह से फ्री है। केवल एक वाटर मार्क आता है आईवी का, तो उस वाटर मार्क को आप अपने वीडियो को एडिट करते समय बड़े आसानी से दोस्तों हटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसको ब्लर कर सकते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, खरीदने की कोई बात नहीं दोस्तों। तो आपको जो है ये देख रहे हैं कि डाउनलोड फॉर विंडोज़, ये आप अपने विंडोज़ या मैक के लिए भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, आप मोबाइल के लिए भी अवेलेबल है, अवेलेबल फॉर एप्पल स्टोर और इसको गूगल प्ले, ठीक है। डाउनलोड द एपीके फाइल या डायरेक्ट आप एपीके फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों इसमें यह कि मतलब Why buy a webcam since you already have a mobile phone और आईपैड। अगर जो आपके पास आईपैड है, आपके पास मोबाइल है, तो क्यों हम जो है WEBCAM को परचेज करें? हम क्यों ना ही अपने मोबाइल को ही WEBCAM के रूप में यूज कर सकते हैं। कि एक सॉफ्टवेयर की मदद से दोस्तों हम WEBCAM के रूप में इसको कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों इसके पिछले वीडियो में मैं तो आपको बताया था कि मतलब हम इसको इसकी मिररिंग कैसे करते हैं, बहुत तरह के वीडियो से जो है बहुत एप्लीकेशन का यूज करके जो है मिररिंग का भी बताए थे दोस्तों। तो इसमें जो आज भी इसको बताऊंगा कैसे इसको कनेक्ट करते हैं, कैसे हम इसको यूज कर सकते हैं। इसको आप obs लैब में भी यूज कर सकते हैं, कहीं भी जहां चाहेंगे वहां भी आप यूज कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसका जो है सिंपल सा आप डाउनलोड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने इसको डाउनलोड किया है। आई वी कैम चौंसठ बिट जो है सेवन पॉइंट जीरो पॉइंट फोर ये वर्जन इसका लेटेस्ट वर्जन है दोस्तों। इसको सिंपल सा डबल क्लिक करके आपको इंस्टॉल कर लेना है दोस्तों। आप इंस्टॉल करेंगे तो इस प्रकार से जो है यहाँ भी आई वी कैम का आपका आइकॉन बन जाएगा और मोबाइल में भी जो है आपका आइकॉन बन जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों मोबाइल का भी हमने इंस्टॉल कर लिया है, आप भी इंस्टॉल कर सकते हैं आई वी कैम सर्च करके दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये मैंने आई वी कैम जो है यहाँ पे सर्च कर लिया है यहाँ पे। तो आई वी कैम अभी इसको मैं स्टार्ट करता हूँ दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं ये चीज़ जो है, तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं आई वी कैम, इसको जब ओपन करेंगे तो ये सर्च करेगा दोस्तों। आई वी कैम जो है सर्च करेगा। उसके बाद जो है अब इसको क्या करते हैं हम, क्योंकि आई वी कैम जो है हमारा यहाँ पे रन कर रहा है दोस्तों, नो कनेक्शन यहाँ पे। चलिए इसको हम बंद कर देते हैं दोस्तों आई वी कैम। अब आई वी कैम को जो है हम यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप स्टार्ट करेंगे तो आपका ट्रे में यहाँ पे दोस्तों, अब मिनिमाइज भी कर देंगे, बंद कर देंगे तो वो रन करता रहेगा दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है आई वी कैम कनेक्शन। तो यहाँ पे दोस्तों आप जो है मोबाइल को भी इसको खोल लेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे जो है ऐसे ये सर्च करेगा दोस्तों, आप देख सकते हैं डेस्कटॉप पर भी सर्च कर रहा है, यहाँ पे भी सर्च कर रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे जो है हमारा डेस्कटॉप जो है आ गया है यहाँ पे। तो जैसे कि हम यहाँ पे टाइप कर देंगे तो आ, आ जाएगा दोस्तों। तो जैसा कि देख सकते हैं कि हमारा डेस्कटॉप जो है यहाँ पे आ गया है। मोबाइल में भी आपको दिखा रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब मोबाइल की कोई इसमें जो है हमको कैमरा खोलने की कोई ज़रूरत नहीं। अब देखिए ये एक कैमरा है, देख देख सकते हैं आप, देख सकते हैं जो भी मैं कैमरा लगाया हूँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस प्रकार से जो है ये हमारा फिगर भी इसमें आ रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं। और इसको जो है हम अपने सामने कर देंगे तो आ जाएगा दोस्तों। उसके बाद जो अगर जो हम इस साइड में करते हैं तो दोस्तों ये इसको इस प्रकार से आपको लगाना है ट्राइपॉड पे दोस्तों, आपको इसको इस प्रकार से लगाना है। एक ये इस प्रकार से भी आप लगा सकते हैं दोस्तों, देख सकते अब सी, सीधा हो गया दोस्तों। ऐसे लगाएंगे दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा कैमरा जो है एकदम साफ जो है दिखाई पड़ रहा है दोस्तों। आप देख सकते हैं कैमरा जो है एकदम साफ दिखाई पड़ रहा है।
तो केवल आप देख सकते हैं आई वी कैम का जो है केवल लोगो इस पर आएगा दोस्तों, और कोई दिक्कत नहीं है। आप ट्राइपॉड पे रख करके अपने Laptop से जो है कनेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। इस प्रकार से जो है यहाँ पे जो है ये डिस्कनेक्ट भी हो जाता है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ये कनेक्ट हो गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो ऐसे आपको जो है यहाँ पे भी दिखाई पड़ेगा, आप लगा करके जो है इस प्रकार से, देखिए कैमरा ऊपर है ना, वो चला गया था दोस्तों। इस प्रकार से जो है आप करेंगे तो आ जाएगा दोस्तों। देख सकते हैं एकदम साफ आ रहा है हमारा कैमरा जो है यहाँ पे आ रहा है दोस्तों, कैमरा जो है एकदम साफ आ रहा है। और ये है दोस्तों मेरा Laptop, इसको भी देख सकते हैं, Laptop को भी देख सकते हैं। इसमें दोस्तों कुछ प्रचार भी आता है, फ्री का है, कोई दिक्कत नहीं है। तो फिर भी आपका जो है ये काम करेगा दोस्तों। तो आप इसको जो है सिंपल सा इसमें मोबाइल में टैप करके बंद कर देना है। उसके बाद दो, दोस्तों देख सकते हैं फिर ऐसे हो जाएगा दोस्तों। देख सकते हैं मेरा फिगर भी आ रहा है, और यानी कि इस साइड में करेंगे तो फिगर भी आएगा और पीछे साइड में करेंगे तो भी दोस्तों आपका आएगा। आप अपने अनुसार अपने Laptop के अनुसार जो है सेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपका जो है फिगर आपके Laptop पे जो है ये एकदम दिखाई पड़ेगा दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है हम अपने मोबाइल को जो है एज ए Webcam के रूप में दोस्तों यूज कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों और बहुत सारे सेटिंग दिए हुए हैं दोस्तों, मेनू भी दिया हुआ है, आप यहाँ डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। सेटिंग में दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं। आपको जो है लैंडस्केप मोड में चाहिए या पोर्ट्रेट मोड में चाहिए दोस्तों, पोर्ट्रेट मोड में भी यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे जो है आपको वीडियो साइज़ की वीडियो क्वालिटी जो है यहाँ पे कर सकते हैं। आपको बारह सौ अस्सी गुणे सात सौ बीस चाहिए या आपको फुल एच डी चाहिए या आपको फोर के में चाहिए दोस्तों। तो फोर के आपका सपोर्ट कर रहा है दोस्तों, यहाँ पे फोर के तक भी आपका जो है यहाँ पे सपोर्ट होगा दोस्तों। और यहाँ फ्रेम रेट भी जो है आप सिक्सटी भी कर सकते हैं। और यहाँ पे वीडियो क्वालिटी जो है हाई लो मीडियम भी आप कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो है और यहाँ पे रिकॉर्डिंग डिवाइस जो है आपका मोबाइल है, यानी कि माइक्रोफोन यूएसबी कंडेंसर। यहाँ पे रिकॉर्डिंग डिवाइस मतलब जैसे कि आप जो ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं obs में लगा करके या किसी में भी, तो यहाँ पे दोस्तों आप कर सकते हैं। तो और इसके बाद जो है यहाँ पे डायरेक्ट भी यहाँ पे सेटिंग भी दिया है, जैसे कि आप कुछ घटा बढ़ा सकते हैं इसमें कैमरे का जो है, इसमें जो है इस प्रकार से जो है घटा बढ़ा करके जो है आप यूज कर सकते हैं। देख सकते हैं कि चेंज हो रहा है। तो आईएसओ भी दोस्तों इसमें बढ़ा सकते हैं, आप देख सकते हैं इसमें जो है आईएसओ जो है देखिए इस प्रकार से बढ़ाएंगे तो थोड़ा सा वो हो जाएगा।
देखिए इस प्रकार से आप लाइट भी दे सकते हैं, बढ़ा सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद जो है यहाँ पे बहुत सारा सेटिंग दिया हुआ दोस्तों, आप इसको जो है जूम भी इसको और कर सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। अगर जो हमको जूम करना है तो यहाँ पे जूम भी कर सकते हैं। देख रहे हैं दोस्तों किस प्रकार से जो है जूम काम कर रहा है यहाँ पे। अगर जो आपको और आगे का चेहरा लाना है दोस्तों, रिकॉर्ड कर रहे हैं तो और आगे भी कर सकते हैं दोस्तों। मान लीजिए कोई ब्लैक बोर्ड है, कुछ है, तो आप भी इस प्रकार से जो है दिखा सकते हैं जहाँ भी आपको समझाना है दोस्तों। तो अगर जो आपको नहीं ज़्यादा नहीं करना है तो आपको एक फिक्स जो है स्थान पे रख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों एक चीज़ मैं और आपको बताना चाहता हूँ कि अगर जो आप इसको स्ट्रीम लैब पर जो है मान लीजिए obs पर आप यूज करना चाहते हैं, आपको निश्चित है obs पे यूज करना होगा दोस्तों। तो obs पे यूज करने के लिए दोस्तों मैं obs स्टार्ट कर रहा हूँ। तो दोस्तों मान लीजिए मैंने obs को स्टार्ट कर दिया है। अब यहाँ पे दोस्तों हमने हमारा डिस्प्ले कैप्चर है, ऑडियो कैप्चर है और वीडियो कैप्चर है दोस्तों। तो वीडियो कैप्चर पे दोस्तों हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे जो है E V E soft I V का यहाँ पे जो है इसको हम कर देंगे दोस्तों। उसके बाद ओके कर देंगे दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका जो है यहाँ पे obs पे भी पूरा रिकॉर्ड हो रहा है दोस्तों, यानी कि आपको फुल स्क्रीन चाहिए। जैसे कि आप दोस्तों कर रहे हैं ऐसे ब्लैक बोर्ड है आपका, कहीं भी कहीं भी ब्लैक बोर्ड है आपका दोस्तों, आप देख सकते हैं obs पे भी जो आप ऐसे इस प्रकार से यूज कर सकते हैं बड़े आराम से। और जो है आई वी कैम का जो है वाटर मार्क दोस्तों परचेज करेंगे तब रिमूव होगा, वरना आप काट सकते हैं वीडियो में, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, बड़े आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ना कोई झंझट है इसमें। अब देखिए आप जो है बड़े आराम से रिकॉर्ड कर सकते हैं, केवल जो है सेम वाईफाई पे होना चाहिए जिससे आपको स्पीड बढ़िया मिलेगा दोस्तों। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, देखिए डिले बहुत ज़्यादा नहीं है दोस्तों, कुछ मिली सेकंड का डिले बन रहा है, कुछ मिली सेकंड का डिले बन रहा है दोस्तों, कुछ मिली सेकंड का डिले बन रहा है। तो इस प्रकार से जो है बहुत ज़्यादा डिले नहीं है, आपको फुल एच डी या में कर सकते हैं। और जब सेम वाईफाई से कनेक्ट होगा तो कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। तो दोस्तों ये हो गया आपका obs लाइव कैसे कनेक्ट करेंगे दोस्तों। तो इस प्रकार से जो है आप डायरेक्ट उसके सॉफ्टवेयर में ना दे करके आप obs में जो है इसको कर सकते हैं। और ये आपको इसको मिनिमाइज कर देना है दोस्तों इस प्रकार से, और आपका जो है रिकॉर्ड भी होगा दोस्तों, आप जो है समझा भी सकते हैं कुछ, और आपका चेहरा आ भी आएगा दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों आप इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, क्योंकि आपका ये है ना, जैसे आप अपने चेहरे को केवल करना चाहते हैं दोस्तों, तो आप जो है इस प्रकार से जो है छोटा बड़ा करके यहाँ से जो है कर सकते हैं दोस्तों। सेम आप देख सकते हैं, जैसे अब हमको आप अपना चेहरा यहाँ पे दिखाना है दोस्तों, और बाकी जो है डिस्प्ले का जो है हमें जो हमारा डिस्प्ले कैप्चर है बाकी उस पर हमको कुछ चीज़ पढ़ाना है, कुछ चीज़ बताना है, कुछ कोई चीज़ समझाना है दोस्तों, तो बड़े आराम से हम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों अगर जो हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, और एक कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए कर दीजिए दोस्तों। तो इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।